जो इस ब्रह्माजीड के स्वावनी है उन कल्यारकारी शिव को अमाना कोटी गोटी नमन। पौराणी कथाओं के अरुजार स्रिष्टी के उपत्ते भगवान शिव की ही देन है। जब ब्रह्माजी मैथुनी स्रिष्ट्य उपन्न करने में असमर्थ हुए, तब उन्होंने पराम परमेश्वर शिव को प्रसन्न करने है तो घोड तब किया। ब्रह्माजी के तब से प्रसन्न हो, देवाधी देवशंकर पराशक्ती शिवा के साथ, उनके समक्ष एक नए रूप में प्रगट हुए। ब्रह्माजी के साथ, तब उनके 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 साथ, तब उन चंदिल एकारार शरीर कारी ना पुर्द एकारार न शरीर कारी कंदिल एकार एक जजदार खड़ारा आ शिवाया इचा लो महा शिवाया शिवाया, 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 शिवाया आद। जान आदेश रिए हैं चांपा कोष्पों सी गोरी फी रिंदेवान है तो आहीं आधे शरीर में करपूर के समान गौर जी यानि भगवान शंकर सुछोवित है जाहने को शंकर जी जटा धारण किये हुए है तो आहीं दूसरी ओड गौर जी के सुन अर्गेश पाश सुछोवित हो रहे है शंक्ति के साथ शिव का यह रूप अधना इश्वर रूप कहलाता है अपने इस वरूप से भागवान शिव प्रहाजी को प्रजदन शी प्राणी के सुजन की फेरा देते है और साथी यह संदेश भी देते हैं कि स्त्री पुरुष समान है क्योंकि शक्ति के बिना शिर्थ शिर्थ नहीं है ब्रह्मा जी के आग्रहपर शक्ति ने उनके कुत्र दक्ष के यहां सती के रूप में चन्द लिया इन्ही शक्ति रूपी सती का बिवा भागवान शिर्थ से हुआ परन्तु तीनों लोगों में तबहा हातार मच गया जो प्रजापती दक्ष ने गंखल में एक यग्यता आयोजन किया सतना में पर्माू गया के वा लुमी मासमाना सा शिवनुपले कि वाषिनी, मास्विली, वाषिन। हत्मावना मि पुर्कासा, प्रभी बेश Pavut आशन। भूपर्णार जगत्यस्वामी सर्भाफर्णार था इन देओं।